मुझा आज़ाए AIG STF सुनेदीव शर्मा ने बताया कि STF की लुध्याना की टीम द्वारा प्रताब चोग के निकट देर रात की गई विशेश नाकाबंदी के दोरान दो आरोपियों को काबो किया गया है जो मोटर साइक पर सवार होकर बस स्टैंड की ओब आ रहे थे जिन से एक क्योट तीस ग्राम हेरोईन परामाज होई आरोपियों के खिलाब ठाना डिविशन नंबर च्छे में केस दर्ज किया गया है दोनों आरोपियों खुद हेरोईन की नसा करने के आदी हैं करीब दो साल से हेरोईन की तसकरी कर रहे हैं एक अन्य मामले में स्टैंड ने बस्ती जोदेवाल चोग करीकर नाकाबंदी के दोरान आकटीवा सेवार दो आरोपियों को कापड किया है जिनके कपजे से सव गराम हेरोईन बरामत की गई है दोनों स्वयम भी नसा करने के आदि हैं और हेरोईन बेशने का धंदा करते हैं और दोर्चा में केस तर्ज किया गया है इस तरह आपको प्रेस नूट में बताया गया है कि एक 57 नमपर FIR हमने NDP से अंडर रिडिस्टर की है जिसमें एक किलो और 30 ग्राम हैरोन जो है दो व्यक्तियों कुलदीब सिंग अंडर पलविंदर सिंग से रिगवर्ड की है यह आदमी फर्दर जो पाकिस्तान से कंसाइनमेंट जाती है उसमें से पार्ट लेते थे और उनको फर्दर अपने नेटवर्क पे अथरूर कंस्यूमर तक डिस्प्रिबूट करते है यह इनका वन-to-one कंटेक्ट था जिसके जिरिए जिए इनका ग्लाइंटेज बिएस था उ हो पता चला यह है अलग-छफले के आ रहे थे तर्मदान से भी लाते थे कर पोचला से मिलाथे दे रोजपर से भी लाते है जहां पे इनको रख्ते में आगते हैं इसे कोई बात सामने नहीं आई है यह अपने रेगुलर इसी काम में दो तीन साल से जी दो हमने पकड़ लिया है एक आत्मी और हमको इसमें वांटड है जो फदर हमको लिट करेंगा अंतराष्टी कीमत इसके बारे में कोई कमेंड नि करूँगा जी कोई इसकी कोई कीमत नहीं होती है यह कोई टांडड चीज को नहीं है जिसकी हम कीमत बता सकते हैं आपको यह डिमांड हैंड सप्लाई के साब से अचिए बढ़ गई तभी कम होगे